नमस्कार, मैं KAILASH SHARMA एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने कक्षा 10 शेमुषी भाग 2 का 12वां पाठ लेकर, जिसका नाम है अन्योक्तयः। अन्योक्ति ही अन्य प्लस उक्ति ही, यानी किसी दूसरे के बहाने से कही हुई बात। इस पाठ में राजहंस, मेघ, माली, तालाब, चातक आदि के माध्यम से सत्कर्मों के प्रति प्रेरित किया गया है। तो आइए पढ़ते हैं पाठ अन्योक्तयः। पहला श्लोक है, एकेन राजहंसेन या शोभा सरसो भवेत्, न सा बक सहस्रेण परितस्तीरवासिना। इसका अन्वय है, एकेन राजहंसेन सरसः या शोभा भवेत्, परितः तीरवासिना बक सहस्रेण सा शोभा न भवति। अर्थात एकेन राजहंसेन, एक राजहंस के द्वारा, राजहंस यानी हंसों का राजा, अर्थात श्रेष्ठ हंस के द्वारा, सरसह यानी सरोवर की, तालाब की, या शोभा जो शोभा जो सुंदरता, भवेत होती है, परितः चारों ओर, तीरवासीना तीर यानी किनारा, वासीना रहने वालों के द्वारा, बक सहस्रेण हजारों बगुलों द्वारा, सा शोभा वह शोभा वैसी सुंदरता न भवती नहीं होती है। अर्थात एक राजहंस से सरोवर की जो शोभा होती है, अर्थात सरोवर यानी एक तालाब की सुंदरता राजहंस से होती है, उतनी सुंदरता वैसी ही शोभा सरोवर के चारों ओर किनारों पर रहने वाले हजारों बगुलों से भी वह शोभा कभी नहीं होती है। अर्थात हंस तो हंस होता है और बगुला बगुला ही होता है। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, भुक्ता मृणाल पटली भवता निपीता नम्बो यत्र नलिनानि निषेवितानि। रे राजहंस वद तस्य सरोवरस्य कृतेन केन भवितासि कृतोपकारः। इसका अन्वय है, यत्र भवता मृणाल पटली भुक्ता अम्बूनि निपितानि नलिनानि निषेवितानि, रे राजहंस तस्य सरोवरस्य केन कृत्येन कृतोपकारः भविता असि वद। अर्थात यत्र यानी जहां, अर्थात जिस तालाब में, भवता आपके द्वारा, मृणाल पटली अर्थात कमल नालों का समूह, भुक्ता खाए गए हैं, अंबुनी यानी जल अर्थात अत्यधिक जल, निपितानी पिया गया है, नलिनानी यानी अनेक कमलों का निषेवितानी सेवन किया गया है। रे राजहंस, हे राजहंस, तस्य सरोवरस्य उस तालाब का केन कृत्येन किस कार्य के द्वारा कृतोपकारः यानी उपकार के प्रति उपकार करने वाला अर्थात प्रत्युपकार करने वाला भविता असि होवोगे तुम बनोगे वद कहिए। इसका अर्थ है, हे राजहंस, तुम्हारे द्वारा जहां अर्थात जिस सरोवर में यानी जिस तालाब में रहकर कमल नाल का समूह खाया गया है, जल पिया गया है, कमलों का सेवन किया गया है, यानी जिस तालाब में रहते हुए तुमने उस तालाब से इतनी चीजें प्राप्त की हैं, उस सरोवर का किस कार्य के द्वारा प्रत्युपकार करने वाले बनोगे? उस सरोवर का जो तुम्हारे ऊपर उपकार है उसका बदला तुम कैसे चुकाओगे, तुम यह बताओ। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, तोयैरल्पैरपि करुणया भीमभानौ निदाघे मालाकार व्यरचि भवता या तरोरस्य पुष्टिः सा किं शक्या जनयितुमिह प्रावृषेणेन वारां धारासारानपि विकिरता विश्वतो वारिदेन। इसका अन्वय है, हे मालाकार, भीम भानौ निदाघे अल्पैः तोयैः अपि भवता करुणया अस्य तरोः या पुष्टिः व्यरचि वारां प्रावृष्येण विश्वतः धारासारानपि विकीर्ता वारिदेन इह जनयितुं सा पुष्टिः किं शक्या। अर्थात हे मालाकार यानी हे माली, भीम भानौ अर्थात प्रचंड सूर्य की निदाघे गर्मी में अर्थात भयंकर गर्मी में अल्पैः तोयैः थोड़े से जल से अपि भी भवता तुम्हारे द्वारा अर्थात माली के द्वारा करुणया यानी दयापूर्वक अस्य तरोः इस वृक्ष का या पुष्टि ही जो पोषण व्यरचि किया गया है। अर्थात हे माली, इतनी गर्मी में इन पेड़ों को जो तुमने थोड़ा सा पानी देकर इनको बचाया है, इनका पोषण किया है, वाराम जलों के अर्थात अत्यधिक पानी के प्रावृषेण अत्यधिक वर्षा के द्वारा विश्वतः चारों ओर से धारा सारान जल धाराओं को अपि भी विकीर्ता अर्थात बरसाते हुए वारिदेन बादल के द्वारा इह जनयितुम यह उत्पन्न करने के लिए, सा पुष्टि ही वह पोषण, किम शक्या क्या किया जा सकता है। अर्थात हे माली, इस ग्रीष्म काल की भयंकर गर्मी में अर्थात अत्यधिक तेज गर्मी में थोड़े से जल से ही आपके द्वारा यानी माली के द्वारा करुणा पूर्वक अर्थात दया से इस वृक्ष का जो पोषण किया गया है, यानी इस वृक्ष को भयंकर गर्मी में आपने बचाया है, चाहे वो थोड़ा सा पानी देकर ही बचाया हो, क्या वर्षाकालीन जल के चारों ओर से धाराओं को बरसाते हुए बादल के द्वारा यह पोषण किया जा सकता है? अर्थात जब पेड़ को पानी की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, उस समय आपने जो थोड़ा सा पानी देकर उसे गर्मी से बचाया, क्या उसकी तुलना वर्षा ऋतु में अत्यधिक जल दिए जाने वाले बादल से की जा सकती है? अर्थात बिल्कुल नहीं। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, आपे दिरे अंबर पथम परित पतंगा भृंगारसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते संकोचमञ्चति सरस्त्वयि दीन दीनो मीनो नुहन्त कतमां गतिमभ्युपैतु। इसका अन्वय है, पतंगाः परितः अंबर पथम आपेदिरे भृंगाः रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते सरः त्वयि संकोचम अंचति हंत दीन दीनः मीनः नु कतमाम गतिम अभ्युपैतु। अर्थात पतंगाः यानी पक्षी, परितः चारों ओर, अंबर पथम आकाश मार्ग को आपेदिरे प्राप्त कर रहे हैं, अर्थात पक्षी आकाश में उड़ने के लिए चले गए हैं। भृंगाः यानी भंवरे, रसाल मुकुलानी, रसाल कहते हैं आम को, और मुकुलानी यानी मंजरी, अर्थात आम की मंजरियों का समाश्रयन्ते आश्रय ले रहे हैं, आम की मंजरियों पर यानी आम्र मंजरी पर बैठ रहे हैं। सरह हे सरोवर, हे तालाब, त्वयि तुम्हारे, संकोचम अंचति संकोच करने पर, सिकुड़ने पर यानी तुम्हारा जल कम होने पर, हंत दीन दीनः यानी अत्यधिक दीन अर्थात दयनीय, मीनः मछली, नु निश्चित रूप से, कतमाम गतिम किस गति को, अभ्युपैतु प्राप्त करेंगी। पक्षी चारों ओर आकाश मार्ग में पहुंच गए हैं यानी आकाश में उड़ने लग गए हैं। भंवरे आम की मंजरियों का आश्रय ले रहे हैं, आम्र मंजरी पर बैठ रहे हैं। हे सरोवर, तुम्हारे संकुचित होने पर यानी तुम्हारा जल कम होने पर अत्यंत दयनीय ये मछलियां किस गति को प्राप्त करें, अर्थात ये मछलियां कहाँ जाएं? क्योंकि जब आश्रयदाता ही यानी आश्रय देने वाला ही संकोच करने लगे तो आश्रितों की दुर्गति तो निश्चित है।
ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, एक एव खगो मानी वने वसति चातकः पिपासितो वा म्रियते याचते वा पुरंदरम। इसका अन्वय है, एक एव मानी खगः चातकः वने वसति वा पिपासितः म्रियते पुरंदरम याचते वा। अर्थात एकः एव यानी एक ही, मानी अर्थात स्वाभिमानी, खगः पक्षी, चातकः चातक यानी पपीहा, वने वसति वन में रहता है। वन में रहने वाले पक्षियों में एक ही स्वाभिमानी पक्षी है, वह चातक। वा पिपासितः, वा यानी या, पिपासितः प्यासा, म्रियते मारा जाता है, मर जाता है, वा या पुरंदरम इंद्र को याचते मांगता है। अर्थात एक स्वाभिमानी पक्षी चातक ही वन में निवास करता है, वह या तो प्यास से मर जाता है या केवल इंद्र से जल की याचना करता है। यानी चातक पक्षी किसी और से कुछ नहीं मांगता, मांगेगा तो केवल इंद्र से या फिर प्यासा ही मर जाएगा। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, आश्वास्य पर्वतकुलं तपनोष्णतप्तम् उद्दाम दाव विधुराणि च काननानि नानानदीनदशतानि च पूरयित्वा रिक्तोऽसि यज्जलदसैव तवोत्तमा श्री। इसका अन्वय है, तपनोष्ण तप्तम पर्वतकुलम आश्वास्य उद्दाम दाव विधुराणि काननानि च आश्वास्य नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा च हे जलद यत् रिक्तः असि तव सा एव उत्तमा श्रीः। अर्थात तपनोष्ण तप्तम यानी सूर्य की गर्मी से तपे हुए पर्वत कुलम पर्वत समूह को आश्वास्य आश्वासन देकर तृप्त करके, उद्दाम दाव विधुराणी, उद्दाम यानी ऊंचे, दाव यानी लकड़ी काष्ठ, विधुराणी रहित अर्थात ऊंचे ऊंचे पेड़ों से रहित यानी बिना ऊंचे ऊंचे पेड़ों वाले, काननानी च वनों को आश्वास्य तृप्त करके अर्थात जल बरसा के, नाना नदी नद शतानी, नाना नदी अर्थात अनेक नदियों को, नद शतानी नद यानी नाले और शतानी यानी सैकड़ों, सैकड़ों नालों को अर्थात अनेक नदियों को और सैकड़ों नालों को, पूरयित्वा अर्थात उनकी पूर्ति करके, च और हे जलद हे बादल, यत रिक्तः असि, जो तुम रिक्त हुए हो, खाली हुए हो, तव सा एव, तव यानी तुम्हारी, सा एव वह ही उत्तमा श्री उत्तम शोभा है। अर्थात सूर्य की गर्मी से तपे हुए पर्वत समूह को तथा ऊंचे वृक्षों से रहित वनों को जल से तृप्त करके, अर्थात वहां जल बरसाकर और विविध नदियों तथा सैकड़ों नदों यानी नालों को जल से भरकर, हे मेघ, जो तुम रिक्त हो गए हो, जो तुम खाली हुए हो, यही तुम्हारी उत्तम शोभा है। अर्थात कोई वस्तु यदि हमारे पास है और हम उसे लिए घूम रहे हैं, उसमें हमारी शोभा नहीं है। शोभा तब है जब हम वह वस्तु किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दे देते हैं। तो बादल अपना पानी सभी जरूरतमंदों को देता है, अतः बरसे हुए बादल की शोभा भी बहुत सुंदर होती है। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अगला श्लोक है, रे रे चातक सावधान मनसा मित्रक्षणं श्रूयताम्। अम्भोदा बहवो हि सन्ति गगने सर्वेऽपि नैतादृशाः। केचिद्वृष्टिभिरार्द्रयन्ति वसुधां गर्जन्ति केचिद्वृथा। यं यं पश्यसि तस्य तस्य पुरतो मा ब्रूहि दीनं वचः। इसका अन्वय है, रे रे मित्र चातक सावधान मनसा क्षणं श्रूयताम, गगने हि बहव अम्भोदाः सन्ति, सर्वे अपि एतादृशाः न सन्ति, केचित् वसुधां वृष्टिभिः आर्द्रयन्ति, केचित् वृथा गर्जन्ति। त्वं यं यं पश्यसि तस्य तस्य पुरतः दीनं वचः मा ब्रूहि। अर्थात रे रे मित्र चातक यानी हे मित्र चातक, सावधान मनसा, सावधान मन से यानी ध्यान से, क्षणम पल भर, श्रूयताम सुनिए, सावधान मन से यानी ध्यान देकर मेरी बात सुनो। गगने आकाश में ही निश्चित रूप से बहवः अनेक अंभोदाहा यानी बादल संति हैं, आकाश में अनेक तरह के बादल हैं। सर्वे अपि सभी एतादृशः न संति ऐसे नहीं हैं यानी एक समान नहीं होते हैं। केचित कुछ बादल वसुधाम पृथ्वी को वृष्टि भी ही वर्षाओं से यानी अत्यधिक वर्षा से आर्द्रयंती भिगो देते हैं। केचित और कुछ वृथा यानी व्यर्थ में गर्जंती गरजते हैं, वो केवल गरजते हैं, वर्षा नहीं करते। अतः त्वम यानी तुम, यम यम जिस जिस अर्थात जिस जिस बादल को पश्यसि देखते हो, तस्य तस्य पुरतः उस उस बादल के सामने दीनम वचः, दीन वचन यानी मांगने वाली बात, मा ब्रूहि मत बोलो। अर्थात अरे अरे मित्र चातक, सावधान मन से क्षण भर के लिए सुनो। आकाश में बहुत से बादल होते हैं, सभी इस प्रकार के यानी बरसने वाले नहीं होते। कुछ वर्षा से धरती को भिगो देते हैं और कुछ व्यर्थ में गरजते हैं। तुम जिस जिस बादल को देखते हो उस उस बादल के सामने दीन वचन मत बोलो, यानी प्रत्येक बादल से मत मांगो। अर्थात व्यक्ति को अपना स्तर ध्यान में रखना चाहिए। अगर कोई वस्तु मांगनी ही पड़ती है तो श्रेष्ठ व्यक्ति से ही मांगनी चाहिए। ये इस श्लोक से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अब हम चर्चा करेंगे अभ्यास कार्य पर। पहला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक शब्द में उत्तर लिखिए। कस्य शोभा एकेन राजहंसेन भवति, किसकी शोभा यानी किसकी सुंदरता एक राजहंस से होती है? सरसः यानी तालाब की अर्थात सरोवर की। सरसः तीरे के वसंती, सरोवर के किनारों पर कौन वसते हैं? बकाहा यानी बगुले। कह पिपासितः म्रियते, कौन प्यासा ही मर जाता है? चातकः यानी चातक अर्थात पपीहा पक्षी। के रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते, कौन आम्र मंजरियों का आश्रय लेते हैं? भृंगाहा यानी भंवरे, यहाँ भ्रमराहा भी हम लिख सकते हैं। अंभोदाह कुत्र संति, बादल कहाँ होते हैं? गगने यानी आकाश में। अगला प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखिए। सरसः शोभा केन भवति, तालाब की शोभा किससे होती है? सरसः शोभा राजहंसेन भवति, तालाब की शोभा राजहंस से होती है। चातकः किमर्थम मानी कथ्यते, चातक को यानी पपीहे पक्षी को स्वाभिमानी क्यों कहा जाता है? चातकः पिपासितः म्रियते वा पुरंदरम वा याचते, अतः सः मानी कथ्यते। चातक या तो प्यासा ही मर जाता है और मांगना होता है तो केवल इंद्र से मांगता है, अतः उसे स्वाभिमानी कहा जाता है। अगला है, मीनः कदा दीनाम गतिम प्राप्नोति, मछली कब दयनीय स्थिति को प्राप्त होती है? यदा सरः संकोचम अंचति तदा मीनः दीनाम गतिम प्राप्नोति। जब सरोवर यानी तालाब संकुचित होने लगता है, जब तालाब का पानी कम होने लगता है तो मछली दीन यानी दयनीय स्थिति को प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है, कानि पूरयित्वा जलदः रिक्तः भवति, किसको भर करके यानी किन्हें परिपूर्ण करके बादल खाली हो जाता है? नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा, अनेक नदियों और सैकड़ों नालों को पूरा करके भर करके जलदः रिक्तः भवति, बादल रिक्त हो जाता है। वृष्टि भी वसुधाम के आर्द्रयन्ति, बारिश से पृथ्वी को कौन भिगोते हैं? अम्भोदाह वृष्टि भी वसुधाम आर्द्रयन्ति, अर्थात बादल वर्षा से पृथ्वी को भिगोते हैं। अगला प्रश्न है, अधोलिखित वाक्येषु रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण कीजिए। पहला है, मालाकारः तोयैः तरोः पुष्टिं करोति। माली जलों से अर्थात अत्यधिक जल राशि से तरोः वृक्ष की पुष्टिं करोति, पुष्टि करता है, पोषण करता है। तो किन से करता है? तो प्रश्न बनेगा, मालाकारः कैः तरोः पुष्टिं करोति, यानी माली किन से वृक्ष का पोषण करता है। भृंगाः रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते, भंवरे आम्र मंजरियों का आश्रय लेते हैं। तो किन का आश्रय लेते हैं? तो प्रश्न बनेगा, भृंगाः कानि समाश्रयन्ते, भंवरे किसका आश्रय लेते हैं? अगला है, पतंगाः अंबर पथम आपेदिरे, पक्षी आकाश मार्ग को प्राप्त कर रहे हैं। तो कौन कर रहे हैं? तो बनेगा के अंबर पथम आपेदिरे, कौन आकाश मार्ग को प्राप्त कर रहे हैं? अगला है, जलदः नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा रिक्तोस्ति, बादल अनेक नदियों और सैकड़ों नालों को परिपूर्ण करके खाली होता है। तो कौन होता है? तो प्रश्न बनेगा, कह नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा रिक्तोस्ति, कौन अनेक नदियों और सैकड़ों नालों को परिपूर्ण करके रिक्त होता है? चातकः वने वसति, चातक वन में वसता है, निवास करता है। तो कहाँ निवास करता है? तो बनेगा चातकः कुत्र वसति, चातक कहाँ रहता है? अगला प्रश्न है, अधोलिखितयोः श्लोकयोः भावार्थम स्वीकृत भाषया लिखत। नीचे दिए गए दोनों श्लोकों का भावार्थ अपनी भाषा में लिखिए। पहला श्लोक है तोयैरल्पैरपि, इसका अर्थ यहाँ दिया है जो हमने पाठ की व्याख्या के समय पढ़ा था, और इसका भावार्थ है, इस श्लोक में माली के माध्यम से हमें यह शिक्षा दी गई है कि मुसीबत के समय थोड़ी सी सहायता भी जीवनदायिनी होती है। अच्छे दिनों में तो हर कोई हमारा साथ देने के लिए तैयार रहता है। सच्चा साथी वही होता है जो मुश्किल समय में हमारा साथ देता है। दूसरा श्लोक है रे रे चातक सावधान मनसा, इसका अर्थ यहाँ दिया है जो हमने व्याख्या के समय भी पढ़ा है, और इसका भावार्थ यहाँ लिखा है। इस श्लोक में चातक के माध्यम से हमें यह शिक्षा दी गई है कि हमें कुछ भी मांगने से पहले सामने वाले को अच्छी तरह से परख लेना चाहिए, क्योंकि बड़ी-बड़ी बातें करने वाला प्रत्येक मनुष्य हमारी सहायता करने वाला नहीं हो सकता। अतः अयोग्य व्यक्ति से याचना करना यानी कुछ मांगना अपने स्वाभिमान को दाव पर लगाने जैसा है, अतः सोच समझकर मांगें। अगला है अधोलिखितयोः श्लोकयोः अन्वयं लिखत। नीचे लिखे गए श्लोकों का अन्वय लिखिए। पहला है आपेदिरे और इसका अन्वय है पतंगाः परितः अंबर पथम आपेदिरे, भृंगाः रसाल मुकुलानि समाश्रयन्ते, सरः त्वयि संकोचम अंचति, हंत दीन दीनः मीनः नु कतमाम गतिम अभ्युपैतु। और दूसरा श्लोक ये है जिसका अन्वय यहाँ दिया है, तपनोष्ण तप्तम पर्वत कुलम आश्वास्य, उद्दाम दाव विधुराणि काननानि च आश्वास्य, नाना नदी नद शतानि पूरयित्वा च हे जलद यत् रिक्तः असि तव सा एव उत्तमा श्रीः। अगला प्रश्न है उदाहरणम अनुसृत्य संधिम संधि विच्छेदम वा कुरुत। उदाहरण के अनुसार संधि या संधि विच्छेद कीजिए। पहला है अन्य प्लस उक्तयः अन्योक्तयः। दूसरा है निपितान्यम्बुनि, तो निपितानि प्लस अम्बूनि। कृतोपकारः कृत उपकारः। तपनोष्ण तप्तम तपन उष्ण तप्तम। तव प्लस उत्तमा तवोत्तमा। न प्लस एतादृशाः नैतादृशाः। अगला है पिपासितः प्लस अपि पिपासितोपि, कोपि कः प्लस अपि। इसी तरह से रिक्तोसि रिक्तः प्लस असि, मीनः अयम मीनोयम, सर्वे प्लस अपि सर्वेपि। अगला उदाहरण है सरसः प्लस भवेत सरसो भवेत। इसी तरह से खगः प्लस मानी खगो मानी, मीनो नु मीनः प्लस नु, पिपासितः प्लस वा पिपासितो वा, पुरतो मा पुरतः प्लस मा। अगला उदाहरण है मुनिः प्लस अपि मुनिरपि, तोयैः प्लस अल्पैः तोयैरल्पैः, अल्पैरपि अल्पैः प्लस अपि, तरोः प्लस अपि तरोरपि, वृष्टिभिरार्द्रयन्ति वृष्टिभिः प्लस आर्द्रयन्ति। अंतिम प्रश्न है उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखितैः विग्रह पदैः समस्त पदानि रचयत। उदाहरण के अनुसार विग्रह पदों से समस्त पद बनाइए। जैसे पीतम च तत् पंकजम, पीला है जो पंकज यानी कमल, पीत पंकजम। इसी तरह से राजा च असौ हंसः, राजा है जो हंस यानी हंसों में जो राजा है, राजहंसः।
भीमः च असौ भानुः, भीमः यानी प्रचंड है जो, भानु यानी सूर्य, भीम भानुः। अंबरम एव पंथाः, अंबर ही है जो पंथ यानी रास्ता, अर्थात अंबर पंथाः। उत्तमा च इयं श्रीः, उत्तम है जो शोभा यानी जिसकी शोभा उत्तम है, उत्तम श्रीः। सावधानम च तत् मनः तेन, सावधान है जो मन उससे यानी सावधान मन से, तो सावधान मनसा। ये था पाठ अन्योक्तयः। इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।